केंद्र सरकार के केंद्रीय आवास व शहरी कार्य मंत्रालय को केंद्रीय सार्वजनिक स्वास्थ्य व पर्यावरण इंजीनियरिंग संगठन के तकनीकी विंग ने शिमला नगर निगम क्षेत्र के तहत जलापूर्ति सेवाओं में सुधार के लिए चार सौ बानवे करोड़ रुपए की सप्ताह भर 24 घंटे जलापूर्ति परियोजना को मंजूरी प्रदान की है। ये जानकारी शहरी विकास मंत्री सुरेश भारद्वाज ने दी। उन्होंने कहा कि इस परियोजना का मुख्य उद्देश्य नॉन रेवेन्यू जल को कम करना, ऊर्जा कुशल प्रौद्योगिकी की शुरुआत, जलापूर्ति प्रणालियों को डिजिटल स्वरूप प्रदान करना और केंद्र व प्रदेश सरकार के मानदंडों के अनुसार गुणवत्तापूर्ण पानी की आपूर्ति सुनिश्चित करना है। भारद्वाज ने कहा कि इस परियोजना के लिए निविदा प्रक्रिया शुरू कर दी गई है और 31 अक्टूबर 2022 तक सफल बोलीकर्ता को निविदा देने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। उन्होंने कहा कि ये परियोजना वर्ष 2025 तक पूरी कर ली जाएगी और शिमला शहर के नागरिकों को सप्ताह भर 24 घंटे जलापूर्ति सुनिश्चित होगी।